बिहार के नियोजित शिक्षकों को एक सप्ताह के अंदर एक बड़ी खुशखबरी मिलने जा रही है। चाहे वो Sakshamta Pariksha दिए हों या Sakshamta Pariksha नहीं दिए हों, उनके लिए एक बड़ी खबर निकल कर आई है, उनको बड़ी खुशखबरी मिलने जा रही है। इंतजार है बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के वापस लौटने का। दूसरी बार भविष्य संवारने के चक्कर में नियोजित शिक्षक भंवर में फंस गए हैं। सभी जो परीक्षा दे चुके हैं और नहीं भी दिए, दोनों की स्थिति बराबर है। हालांकि अब यह बिल्कुल साफ हो गया है कि फिलहाल केके पाठक नहीं जाने वाले हैं और यह भी साफ हो गया है कि अब जो नियोजित शिक्षक परीक्षा नहीं दिए हैं उन्हें भी परीक्षा देना ही देना होगा, यह बिल्कुल कन्फर्म है। दोस्तों नमस्कार, मैं हूं आपके साथ सुनील बॉबी और आप इस समय देखना शुरू कर चुके हैं अपनी पुरानी चैनल मगध संवाद। हमेशा शिक्षकों के लिए आवाज़ उठाते रहते हैं, आपकी बातों को सरकार तक, विभाग तक पहुंचाने का एक कड़ी का काम करते हैं और विभाग की खबर आप तक लाने की काम करते हैं। तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बार बार यह कहना हमें अच्छा नहीं लगता है, लेकिन फिर भी आप शायद किस कारण से अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं ये आप जानें। लेकिन दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है कि आपके लिए हम समय निकाल कर कुछ काम करते हैं, खबरों को बटोरने का काम करते हैं, सूत्रों के हवाले से खबर लाने की काम करते हैं, जो आपको बाद में उसका एहसास होता है कि खबर सही था। हालांकि आपका तो आरोप रहता है कि आप कहां से खबर लेकर आ जाते हैं, लेकिन बाद में आपको एहसास हो जाता है कि वो खबर सच्ची और पक्की थी, तो लगता होगा। लेकिन हम चाहते हैं कि हम कोई भ्रम जाल नहीं फैलाएं, शिक्षकों को उत्तेजित नहीं करें, शिक्षकों को अरगला बलगला को नहीं रखें, ऐसी काम नहीं करते हैं, क्योंकि आप सोचते होंगे कि व्यू लेने के लिए, कमाने के लिए ऐसा कुछ कर रहे हैं। तो बहुत सारे कंटेंट हैं जिस पर हम काम कर सकते हैं, लेकिन जब आपके हर चीज़ों को अपडेट हम करते आ रहे हैं तो सोचते हैं कि कर ही दें। तो चलिए, जो भी आप सोचिए, फिलहाल मेरा जो काम है वो करेंगे, आपका जो काम है वो आप कीजिए। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अगर नहीं अच्छा लगता हो तो कोई जोर ज़बरदस्ती नहीं है, फिर भी आपसे रिक्वेस्ट करना तो मेरा काम है। चलिए, जो भी करना हो आप पर निर्भर है। नियोजित शिक्षक जो अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं, हालांकि इस चीज़ वीडियो को तो नियोजित शिक्षक ही देखेंगे क्योंकि भूमिका ही नियोजित शिक्षकों पर थी। तो दोस्तों, मित्रों, भाइयों एवं बहनों, इसलिए आज ये बहुत ही शांत मूड में हम आपको खबर बता रहे हैं। खबर यह है कि जहां आप करीब दो माह से इतने ज़्यादा ज़्यादा टेंशन में थे, इतना ज़्यादा आज भी टेंशन में हैं, क्योंकि अब जिला मुख्यालय और राज्य मुख्यालय के भी कई शिक्षक दौड़ लगा रहे हैं। लेकिन अब थोड़ा शांत हो जाइए। देखिए, कहीं न कहीं जो होना है वो होकर ही रहेगा। घटना को, दुर्घटना को या किसी भी चीज़ को किसी मनुष्य के हाथ में नहीं है जिसे रोका जा सकता है। जो हो रहा है उसे चलने दीजिए, क्योंकि जो हो रहा है कहीं ना कहीं वर्तमान में आपको जरूर यह महसूस होता होगा कि हमारे साथ गलत हो रहा है, लेकिन आने वाले भविष्य में वो आपके लिए बेहतर साबित होगा। कहीं ना कहीं आपके भविष्य को सुरक्षित बनाने और आपके भविष्य के लिए अच्छा यह काम हो रहा है, क्योंकि किसी के हाथों में नहीं, सब ऊपर वाले के हाथ में है। ज़्यादा हम बातें घुमाने घुमाएंगे नहीं, बस हम बताना चाहते हैं कि बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जैसे ही इंग्लैंड दौरे से पटना वापस आते हैं तो कुछ खास मीटिंग और खास कह सकते हैं कि बिहार के मुख्यमंत्री तक बातों को पहुंचाने का अगर काम हो जाता है तो एक सप्ताह के अंदर में ही आपके लिए एक बड़ी खुशखबरी मिल सकती है। हम इस खुशखबरी को नहीं बताएंगे, नाम नहीं बताएंगे, क्योंकि अभी जब सुनिएगा तो आप कह दीजिएगा कि यह तो केवल झूठी खबर है, यह केवल बकवास है। यह बकवास बकवास आपके कमेंट में पढ़ पढ़ कर हम भी अब थोड़ा सा सोचने पर मजबूर हो गए। इसलिए नहीं बताएंगे कि क्या वो खुशखबरी है, लेकिन जब मिल जाएगा तो आपको एहसास होगा कि मगध संवाद वाले यह बातें पहले ही बता चुके थे। लेकिन आपकी होली बेहतर होने वाली है, इस उम्मीद के साथ आप आगे बढ़िए। फर्जीवाड़े 1205 शिक्षकों पर कार्रवाई हो रही है, जांच हो रही है और फर्जी पाए जाने वाले पर एफआईआर भी दर्ज हो रहे हैं। और यह 1205 ही आंकड़ा नहीं होगा, यह आंकड़ा बहुत दूर तक जाएगी। और जब फर्जी शिक्षक पकड़े चले पकड़ा जाएंगे और जो आप बच जाएंगे, जो जिनका प्रमाण पत्र, चाहे वह शैक्षणिक प्रमाण पत्र हो या प्रशैक्षणिक प्रमाण पत्र हो, अगर जिनका सही रहेगा वह विशिष्ट शिक्षक बनकर उभरेंगे। बार बार एक कमेंट में सवाल आ रहा था कि सर जो Sakshamta Pariksha में शामिल नहीं हो पाए, यानी फॉर्म नहीं भर पाए, उनका क्या होगा? तो फिलहाल उन पर कोई कार्रवाई नहीं होने जा रही है, लेकिन जिस प्रकार से केके पाठक एक्शन में है तो कोई भी सरकार नहीं चाहेगी कि कुछ और हो। सही दिशा में काम हो रहा है। भले ही केके पाठक की कई ऐसे आदेश सरकार और अन्य लोगों के लिए हो। लेकिन इस समय जो काम वो कर रहे हैं उस पर कोई उंगली नहीं उठा सकता है, नहीं खिलाफ में बोल सकता है, क्योंकि हर लोग, चाहे कोर्ट हो या सरकार हो या आप खुद नियोजित शिक्षक हो, यह नहीं कहिएगा कि फर्जी नहीं पकड़ा जाए। और अब इस तरह की कार्रवाई को देखते हुए कहा जा सकता है कि अब कोई नहीं कहेगा कि परीक्षा नहीं हो, क्योंकि परीक्षा से सक्षमता की जांच भले हो या ना हो, जिस तरह का हो, लेकिन फर्जी तो पकड़े जाएंगे। और इस कार्रवाई के बाद जो शिक्षक फार्म नहीं भरे हैं तो उनको अब भरना ही पड़ेगा, परीक्षा देना ही होगा। हाँ, बीच में तेरह मार्च को कोर्ट का जो फैसला आता है उसको तो दरकिनार नहीं किया जा सकता है, उस पर तो सरकार भी सुनेगी, विभाग भी सुनेगी। लेकिन अब तक इस कार्रवाई को देखने के बाद यह क्लियर हो चुका है कि सभी नियोजित शिक्षकों को अब सक्षमता की परीक्षा देनी होगी और हर प्रक्रिया से गुजरना ही गुजरना होगा। फिलहाल उनको समय मिल गया है। लेकिन एक चीज़ और बता देना चाहते हैं, केके पाठक ने जो कमेटी बना दी, कहा गया कि तीन परीक्षा में आप पास नहीं करते हैं तो हटा दिया जाएगा, तो आदेश निकला, निकाल दिया गया है, उस पर ही कार्य हो रहा है। आदेश निकाल दिया कि तीन जिले का ऑप्शन देना है, उस पर ही कार्य हुआ, आपने फॉर्म में भी भरा। और यह भी निकाला गया कि तीन बार आप फेल हो जाइएगा तो आपको हटा दिया जाएगा या फिर कमेटी सोचेगी। लेकिन बिहार के शिक्षा मंत्री ने कहा दोनों सदनों में, विधान परिषद और विधानसभा में, कि ऐसा कुछ नहीं होगा, किसी की नौकरी नहीं जाएगी। सम्राट चौधरी उप मुख्यमंत्री ने भी बोला, लेकिन बोलने से कुछ नहीं होता है, क्योंकि बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने भी टाइमिंग को लेकर बोला विधानसभा और विधान परिषद दोनों जगहों में, लेकिन लिखित रूप से आदेश नहीं, नहीं, नहीं दिया गया। तो कहाँ शिक्षा विभाग इस आदेश को माना? उसी प्रकार से वह मौखिक बोले हैं, चाहे वह विधान परिषद हो। अब तो विधानसभा विधान परिषद से भी लोगों की उम्मीदें उठ चुकी है, चाहे जो भी हो, शिक्षकों को लेकर ही क्यों न हो, टाइमिंग को लेकर ही क्यों न हो, लेकिन अब कोई विश्वास विधान परिषद और विधानसभा की बातों पर भी नहीं होगा कि क्या हो रहा है। तो जब मुख्यमंत्री का आदेश का पालन नहीं हो रहा है तो शिक्षा मंत्री कह दिए कि नौकरी नहीं जाएगी, तो ऐसी बात नहीं कि नहीं जाएगी, क्योंकि अब तक इसका कोई पत्र नहीं निकल पाया है। तो निश्चिंत भी नहीं रहना है जो Sakshamta Pariksha दिए हैं और जो नहीं भी दिए हैं। तो तलवार तो लटक रही है, भविष्य संवारने के चक्कर में आपने राज्यकर्मी बनने का दावा ठोक दिया, और बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। अलबत्ता टेट शिक्षकों ने यह जानकर आगे बढ़ा कि हम अभी तुरंत बहाल हुए हैं, हम पढ़ाई के पीरियड में ही हैं, हम तो आसानी से निकाल लेंगे। लेकिन अधिकाधिक अभी वर्तमान दौर में टेट शिक्षकों पर ही आपत्ति उंगली उठ रही है, उनकी सर्टिफिकेट की जांच हो रही है, गड़बड़ी पाई जा रही है। एक सर्टिफिकेट पर कई शिक्षक बहाल हैं, कई जिलों में बहाल हैं, काम कर रहे हैं। यह स्थिति बन गई। जहाँ विभाग से मिली जानकारी के अनुसार दो लाख से भी ज़्यादा, दो लाख छब्बीस हज़ार शायद है, शिक्षकों ने परीक्षा दिया। जब इतने और साढ़े तीन लाख से ज़्यादा नियोजित शिक्षक हैं, करीब एक लाख के करीब शिक्षक बच रहे हैं परीक्षा देने के लिए, कुछ तो बीपीएससी में भी चले गए हैं। तो जो भी हो, लेकिन बिहार के मुख्यमंत्री के वापस आते ही एक बड़ी खुशखबरी मिलेगी और भविष्य संवारने के चक्कर में ना आप मांगते राजकर्मी की दर्जा और न इतना भय में जीना पड़ता। हालांकि जो गलत है आज न कल तो उनकी छटनी होती, लेकिन जो बेचारे सही हैं वो भी परेशान हो रहे हैं। हर कोई परेशान हो रहा है, हर शिक्षक परेशान हो रहा है। स्कूल में भले ही हो लेकिन उनका मन मस्तिष्क स्थिर नहीं है। फिलहाल पंद्रह तक ये दौर चलेगा। अब रही तबादला की बात और कार्यों की बात, वो चलता रहेगा। फिलहाल आप आज से ब्यास नहीं होइए, आपके लिए वह मौका, वह खुशखबरी बहुत जल्द आने वाला है। तो दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। हम आपको यही इन्फॉर्मेशन बताने आए थे, हमने आपको इन्फॉर्मेशन दे दिया है। आप इसको सही माने या गलत माने, हमारे सूत्रों के हवाले से, हमारे टीम की ओर से जो खबर निकलकर सामने आई थी वो आपके सामने रखने का काम किया है, चाहे आप इसे बकवास माने या सही माने। धन्यवाद।